So hello everyone, welcome to our channel Coding Crane. So let's start our next video of topic array that is arrange the array in alternating positive and negative items with O of one extra space. ठीक है? तो अब इसका कुछ सॉल्व करने का तो नहीं है, लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। अगर आप इस गीक्स फॉर गीक्स में ये लिंक खुलेगा तो इसमें कुछ प्रैक्टिस एरिया नहीं है जहाँ पे हम लोग सॉल्व कर सकें। तो मैं आपको इसको यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स गिवन है तो मैं आपको इसको एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। अब देखो यहाँ पे क्या मेन पॉइंट है कि हमने O of zero extra space लेनी है, ठीक है। एक तरीका तो ये हम क्या कर सकते हैं, अब हमारे पास दो हम लोग एरे बना लें, एक Positive नाम का एरे बना लें और एक हम लोग नेगेटिव नाम का एरे बना लें, एक Positive और एक नेगेटिव। अब इसमें हम लोग भर दें जो जो हमारी Positive वैल्यूज़ होगी और इसमें हम लोग भर दें जो जो हमारी नेगेटिव वैल्यूज़ आएगी। और फिर हम लोग क्या करें, जो हम लोगों को सपोज करो ये ए गिवन है एरे, ठीक है, तो हम क्या करें, अब सबसे पहले हम लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले नेगेटिव नंबर रखना है, फिर Positive, फिर नेगेटिव, फिर Positive. मतलब मेन हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है कि हमारे पास ये एरे गिवन है, तो सबसे पहले हमारा उसमें नेगेटिव नंबर होना चाहिए, फिर हमारा Positive हो, फिर नेगेटिव हो, फिर Positive हो, ठीक है। सबसे पहले हमने स्टार्ट कहाँ से करना है, नेगेटिव से। तो हम एक तरीका ये है कि हम ये कर सकते हैं कि हम लोगों ने दो एरे ले ली, एक Positive नाम से एक नेगेटिव नाम का, और उसमें जब भी इस एरे में हमारा सपोज करो ये एरे है, तो जब भी ये ग्रेटर देन ज़ीरो आएगा तो हम लोग वो वाली वैल्यूज़ इसमें रख देंगे, और फिर नेक्स्ट ये एलिमेंट आया, फिर ये वाली वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो इसमें रख दें, और जैसे ही नेगेटिव कोई वैल्यू आई, मतलब वो लेस देन ज़ीरो हुआ, तो वो नेगेटिव एरे में रख दें। फिर हम लोग क्या करेंगे, इसका फर्स्ट एलिमेंट इस एरे में डालेंगे, फिर इसका डालें डाल दिया, फिर इसका एलिमेंट डालेंगे, फिर इसका, हम लोग ऐसे कर सकते हैं। लेकिन ये हमारी एक्स्ट्रा स्पेस ले रहा है। एक्स्ट्रा स्पेस मतलब कि हम लोग ये एक एरे और बना रहे हैं और एक एरे ये एक और बना रहे हैं, तो इन दोनों को टोटल करेंगे तो ये टोटल वही हो गया जो ये एलिमेंट्स हैं, तो ये O of N extra space ले रहा है, ठीक है। लेकिन हमको स्पेशली यहाँ मेंशन है कि हमने O of one extra space लेनी है, ठीक है। अब उसको सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे दो वेरिएबल का यूज़ करेंगे, एक आई वेरिएबल और एक जे वेरिएबल। तो जो आई वेरिएबल है ना वो हम लोग स्टार्टिंग में रख देंगे, जैसे यहाँ पे हमने आई वेरिएबल रख दिया और यहाँ पे हमने जे वेरिएबल रख दिया, ओके। तो ये आई और ये जे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, जो Positive नंबर्स है ना वो स्टार्टिंग में रख लेंगे और नेगेटिव नंबर्स लास्ट में रख लेंगे, ठीक है। सबसे फर्स्ट केस क्या है कि हम लोग Positive नंबर स्टार्टिंग में रखेंगे और नेगेटिव नंबर हमने एंड में रख दिया, ओके। अब हम क्या करेंगे इस केस के लिए, अगर हमारा A of I greater than zero हुआ मतलब कि ये जो वैल्यू है, ये ज़ीरो से बड़ी हुई मतलब कि ये अपनी पोजीशन में है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक आई जो है वो इंक्रीमेंट कर देंगे। तो पहले हमारा आई यहाँ पे था, लेकिन इसने देखा कि जो टू वैल्यू है ये ज़ीरो से बड़ी है मतलब कि ये पॉजिटिव नंबर ही होगा तो हमने इसको यहीं रहने दिया। फिर हम लोग इसको आगे बढ़ा देंगे, ओके। अब सबसे पहले हम लोग कंडीशन क्या लिखेंगे, वाइल लूप लगाएँगे। वाइल लूप में क्या करेंगे, वाइल यहाँ पे वाइल लूप लगाई और उसमें लिख देंगे जब तक हमारा जो आई है वो ग्रेटर देन जे हुआ तभी तक हम ये वाइल लूप चलेंगे। ठीक है, ये हमारी फ़र्स्ट कंडीशन हो जाएगी वाइल लूप की और उसके अंदर हम लोग ये दो ऑपरेशंस लिख लेंगे। अब हमने ये क्यों लगाया, अब देखो जे यहाँ आई यहाँ पे आया, फिर जे यहाँ पे आई आग एक और प्लस हुआ, वैसे ही जे हमारा डिक्रीज होता जाएगा। तो जैसे ही हमारा आई और जे इक्वल आ गया ना, इसका मतलब कि जो हमारा लेफ़्ट राइट हैंड साइड है, ये वाला राइट हैंड साइड वो नेगेटिव नंबर्स होंगे उसमें और right hand side left hand side में हमारे पॉजिटिव नंबर। एक बार हम लोग देखते हैं। अब देखो यहाँ पे ये नंबर फिर ग्रेटर है, ठीक है, मतलब कि ये पॉजिटिव है, ये ज़ीरो से बड़ा है। अब हम लोग क्या करेंगे, ये वैल्यू यहाँ पे इंक्रीमेंट कर देंगे। अब हमने क्या देखा कि जो ये है ये हमारा ग्रेटर नहीं है ज़ीरो से, ठीक है, तो हमने क्या किया, अब हमारा आई जो है वो यहीं पे रुक गया, ओके। अब हमने इस पे आए, मतलब ये एल्स, ये यहाँ पे इफ़ होगा और यहाँ पे ये एल्स हो जाएगा। फिर हम लोग क्या करेंगे, अगर ये हम चेक करेंगे क्या ये हमारा ज़ीरो से छोटा है, यस ये हमारा ज़ीरो से छोटा है, तो हम लोग क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ओके। फिर हमने क्या लिखा कि क्या हमारा जो ये नंबर है ये भी ज़ीरो से छोटा है, यस ये भी ज़ीरो से छोटा है, तो ये और वैल्यू एक डिक्रीज हो जाएगी। अब हम लोग यहाँ पे आ गए, ठीक है, तो अब बेसिकली यहाँ पे क्या हुआ, जो हमारा आई है वो यहाँ पे है और जे हमारा यहाँ पे हो गया, ठीक है। अब अब हम लोग क्या चेक करेंगे कि जो ये वैल्यू है ये हमारी नेगेटिव है, मतलब कि ये ज़ीरो से बड़ी नहीं है, और जो ये है ये पॉजिटिव है। तो ऐसी सिचुएशन में हम लोग क्या करेंगे, इनको स्वैप कर देंगे, ओके। हम लोग आगे आगे चलते रहे, जैसे ही आई को कोई नेगेटिव वैल्यू मिली और जे को कोई भी पॉजिटिव वैल्यू मिली तो हम लोग यहाँ पे इसको क्या कर देंगे, स्वैप कर देंगे। तो अब हमारा एरे बन जाएगा टू एट सिक्स, क्योंकि ये लोग स्वैप हो गए, फिर minus five, minus one and minus three. तो ये हमारा फ़र्स्ट पॉइंट हो गया। हमने पॉजिटिव नंबर स्टार्टिंग में लिखने हैं और नेगेटिव नंबर्स लास्ट में लिखने हैं, ओके। तो अब आप यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जब भी आप ये स्वैप करोगे ना तो अब हमारा जो आई है ना वो यहाँ पे होगा, सॉरी I हमारा यहाँ पे होगा सिक्स पे और जे हमारा यहाँ पे होगा, ठीक है। अब हमने स्वैप कर दिया। अब हम क्या चेक करेंगे, हम लोग फिर से चेक करेंगे क्या हमारा सिक्स अब ग्रेटर है ज़ीरो से, यस। तो हम लोग क्या करेंगे, जो आई है वो हमारा यहाँ पे हो जाएगा। अब हमारा आई भी यहीं पे है और जे भी यहीं पे है। फिर हम लोग जे को भी चेक करेंगे लास्ट केस में। तो हमारा जे जब सही हो गया क्योंकि वो छोटा है ज़ीरो से, तो हमारा जे यहाँ पे चला जाएगा। तो अब आप जब भी देखोगे, जब आप लास्ट स्वैप करोगे ना, तो हमेशा हमारा जो आई होगा ना वो फर्स्ट नेगेटिव नंबर पे होगा। जो हमारा आई होगा ना वो फर्स्ट नेगेटिव नंबर पर ही होगा। अब अब हमने क्या करना है, एक ऑल्टरनेटिव वैल्यू लिखनी है, मतलब पहले नेगेटिव फिर Positive. तो हम क्या करेंगे सबसे पहले, अब हम लोग एक और, ये तो हमारा हो गया कि हमने Positive एक तरफ कर दिया और नेगेटिव एक तरफ कर दिया। अब सेकंड केस होगा कि हम लोग स्वैपिंग करेंगे। स्वैपिंग किस फॉर्म में करेंगे कि सबसे पहले नेगेटिव फिर Positive. अब हमने एक वेरिएबल ले लिया के, ओके, और यहाँ पे हम लोग आई ही रहने देंगे, ठीक है। अब सबसे पहले हम लोग स्टार्टिंग, हमको पता है कि हमारा Positive है, लेकिन हमको क्या चाहिए सबसे पहले नेगेटिव, तो हम लोग फर्स्ट केस में इन दोनों को स्वैप कर देंगे, ओके। इन दोनों को हमने स्वैप कर दिया। अब उसके बाद क्या होगा, जो हमारा आई है वो हमारा, मैं इसको कलर चेंज कर देती हूँ। अब आई हमारा कहाँ होगा, यहाँ पे हो जाएगा नेक्स्ट वैल्यू पे, ठीक है। और जो हमारा के होगा ना, के हमारा दो बार इंक्रीमेंट होगा, मतलब प्लस वन नहीं होगा, प्लस टू होगा। वो क्यों प्लस टू होगा, अब मैं इसको एक बार यहाँ से हटा देती हूँ। अब यहाँ पे देखो, हमने यहाँ पे टू लिखा हुआ है, ओके। अब जब हम लोग इसको स्वैप करेंगे, स्वैप करके मैं लिखती हूँ। अब हमने स्वैप किया तो जो हमारा माइनस फाइव है वो यहाँ पे आ गया, ओके, और एट सिक्स वैसे ही रहा, और माइनस फाइव की जगह आ गया हमारा टू, और minus one minus three as it is रहा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमारा नेगेटिव नंबर आ गया, लेकिन हमको क्या चाहिए, अब हमको चाहिए कि जो हमारा नेक्स्ट है ना वो Positive ही रहे, क्योंकि हमने ऑल्टरनेटिव रखना है वैल्यू। तो हम लोग क्या करेंगे, अब जो यहाँ से के था ना यहाँ पे, अब वो एक वैल्यू छोड़ के अब वो सिक्स पे चला जाएगा, मतलब कि अब हम लोग सिक्स और माइनस वन की स्वैपिंग करेंगे। जो आई है वो हमारा वन ही इंक्रीमेंट होगा, लेकिन के जो हमारा है वो प्लस टू इंक्रीमेंट होगा। तो नेक्स्ट केस में हम लोग सिक्स और माइनस वन को स्वैप कर देंगे, ओके। अब इसको स्वैप करने के बाद हमारा minus five, eight as it is रहा, माइनस वन हो गया, यहाँ पे टू हो गया और यहाँ पे सिक्स आ गया और यहाँ पे माइनस थ्री आ गया, ओके। अब नेक्स्ट केस में क्या होगा, हमारा जो आई है वो यहाँ पे आ गया, ओके, माइनस थ्री पे, और जो हमारा के है वो इस तरफ आ जाएगा, मतलब एक वैल्यू छोड़ के, तो वो आ जाएगा यहाँ पे, मतलब वो पहले सिक्स पे था, ओके, लेकिन हमने सिक्स को तो इंटरचेंज कर दिया माइनस वन से, तो अब वो कहाँ पे है, इस पॉइंट पे है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हमने जो हमारा वो है के है के हमारा आ गया इस तरफ, ओके, और जो हमारा आई है वो हमारा आई आ गया यहाँ पे। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इन दोनों को स्वैप कर देंगे। तो अब हमारा जब स्वैप किया हमने, तो मैं इसको थोड़ा हटा दूँ। अब हमारी वैल्यू क्या हो जाएगी, minus five as it is, फिर एट, अब हमने माइनस वन और सिक्स को स्वैप किया, ठीक है, तो हमारा सॉरी हमने सिक्स और माइनस थ्री को स्वैप किया, क्योंकि पहले हमारा के यहाँ पे था लेकिन अब वो यहाँ पे हो गया के हमारा, ठीक है। तो हमारा as it is minus one रहा, फिर टू रहा और माइनस थ्री और सिक्स को हमने स्वैप कर दिया। तो ये हमारी हो गई ऑल्टरनेटिव वैल्यूज, पहले नेगेटिव फिर पॉजिटिव, फिर नेगेटिव फिर पॉजिटिव, फिर नेगेटिव फिर पॉजिटिव। तो इस केस, इसको सॉल्व करने के लिए सिर्फ बहुत सिंपल रूल है। सबसे पहले हमने क्या करना है, जो हमारा एरे गिवन है उसमें सबसे पहले हम लोग पॉजिटिव वैल्यूज रख लेंगे, फिर नेगेटिव वैल्यूज रख लेंगे, और दूसरी चीज फिर हम लोग इनको फिर से स्वैप कर देंगे। स्वैप कैसे, जो के है वो प्लस टू इंक्रीमेंट होगा और जो आई है वो प्लस वन ही इंक्रीमेंट होगा, ठीक है। और आई हमारा कैसे पता चलेगा, जो आई हमारा ला, उससे पहले हमने जब पॉजिटिव और नेगेटिव को डिफ्रेंशिएट किया ना, तो आई हमारा हमेशा फर्स्ट नेगेटिव वैल्यू पे ही होगा। तो हम लोगों ने बस एक और वेरिएबल के लगाना है और आई तो हमारा लास्ट स्टेप से ही होगा, तो इन दोनों को हमने फिर स्वैप कर देना है। तो ये था हमारा how to rearrange array in alternating positive and negative items. तो यहाँ से भी आप ये क्वेश्चन को पढ़ सकते हो, लेकिन ये थोड़ा दूसरे मेथड से और थोड़ा ट्रिकी भी है, तो ये मैंने आपको इजी स्टेप दे दिया। अब इसमें हम लोगों ने कोई भी एक्स्ट्रा एरे नहीं लगाया, तो इसकी जो एक्स्ट्रा स्पेस है वो क्या है, ओ ऑफ एन, क्योंकि हमने उसी एरे में इंटरचेंज किया वैल्यू, पहले उसको पॉजिटिव किया फिर नेगेटिव, फिर हमने उसको ऑल्टरनेट वैल्यूज दे दी, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन। Thank you.